नमो नारायण मित्रों, पिछले पंद्रह दिन से आप सभी लोगों को ग्रह नक्षत्रों की गणना के अनुसार बारह राशियां साल 2021 कैसा रहेगा, यूट्यूब के चैनल पर मैंने आपका राशिफल डाला। कुछ लोगों का, कुछ मित्रों का सवाल आया, daati maharaj हमारे पास समय नहीं है, जन्मकुंड समय नहीं होने के कारण जन्म कुंडली नहीं बना पा रहे, तो मैंने मूलांक से हिसाब से आपका राशिफल डाला कि आपकी जन्म तारीख है तो जन्म तारीख के मूलांक के हिसाब से 2021 कैसा रहेगा, क्या है आपका व्यक्तित्व, तो वो डाला। अब एक सवाल आया कि daati maharaj ना हमारे पास जन्म तारीख है ना हमारे पास जन्म समय है, हम कैसे देखें? तो मेरे मित्रों, आपके नाम के पहले अक्षर के अनुसार कैसा रहेगा 2021 राशिफल और कैसा रहेगा आपके नाम का पहले अक्षर के हिसाब के आपका व्यक्तित्व लेके आ रहा हूं आपके सामने। देखना नहीं भूले, Gurumantra With Daati Maharaj मेरा ये यूट्यूब का चैनल है और आपका भी ये यूट्यूब का चैनल है। नमो नारायण। नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और पुनः हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। शनिवार का दिन और संपूर्ण राष्ट्र को श्री शनिधाम SHANI तीर्थ क्षेत्र सोलह फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए SHANI भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। अद्भुत तीर्थ क्षेत्र है असोला और फतेहपुर बेरी की इस पावन भूमि में daati maharaj आपका स्वागत करते हैं। सुरक्षा के दृष्टिकोण से, सावधानी के दृष्टिकोण से मास्क जरूर हो भाई, लापरवाही नहीं करना। जो दो गज की दूरी अभी भी रखो, अच्छा रहता है। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। कुछ मित्रों ने सवाल किया, daati maharaj हमारी कोई गलती नहीं होती, लेकिन हमें अनावश्यक कोर्ट कचहरी के मसले बहुत परेशान करते हैं। हर रोज कोई ना कोई, कोई ना कोई पुलिस का मसला, कोर्ट कचहरी का मसला, वकीलों का मसला हमें घेरे रहता है। क्या करें? आपकी कोई राशि और कोई लगन हो, कोई फर्क नहीं करता। यदि आपको कोर्ट कचहरी की परेशानी है, कानूनी मसलों की परेशानी है, तो प्रातःकाल नित्य कर्म से निरोध स्नान उपरांत मनि मन ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करते भगवान शनिदेव का पंचोपचार पूजन करिए। धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करिए। सवा किलो तेल, सवा किलो तेल शनिदेव के श्री चरणों में रख दीजिए। तत्पश्चात भगवान श्री कृष्ण के चरणों में घुंघरू वाली चांदी की बांसुरी भेंट कर दीजिए। ये शनिवार के दिन करना है।
पूजा के बाद ये सरसों का तेल किसी विधवा स्त्री को दान में दे दीजिएगा, परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। लगातार लगातार ग्यारह शनिवार कर देना, सारे कष्ट मिटेंगे, आपकी परेशानी होगा, आपका निवारण होगा। नमन बात करते हैं आज के पंचांग की। पौष मास कृष्ण पक्ष की तृतीया, विक्रम संवत दो हजार सतहत्तर, पौष मास की उन्नीस प्रविष्ट, साक्षात उन्नीस सौ बयालीस, पौष बारह, तदनुसार शनिवार दो जनवरी सन दो हजार इक्कीस, प्रातकालीन नक्षत्र आश्लेषा नक्षत्र, चंद्रमा कर्क राशि में है। और प्रातकालीन लग्न जब सूर्य उदय हो रहा हो तो धनु लग्न है और लग्न में ही सूर्य और बुध है। चंद्रमा कर्क राशि में, मंगल मेष राशि में, बृहस्पति और SHANI मकर राशि में, शुक्र केतु वृश्चिक राशि में और राहु वृषभ राशि में। यह है ग्रहों का भ्रमण काल। आज भगवान गणपति की पूजा के लिए आज चतुर्थी का दिन बड़ा शुभ माना गया है। आज के दिन व्रत करना बड़ा अच्छा माना जाता है, गणपति की पूजा करना बड़ा शुभ माना जाता है। बात करते हैं आज के राहु काल की। आज का राहु काल प्रातः नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक, और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। सलाह मेरी मर्जी आपकी। अब मैं आपको नक्षत्र विज्ञान की दुनिया में ले चलता हूं। क्या कहते हैं आपके ग्रह नक्षत्र, आपके लिए बात करूंगा आपके राशिफल की। और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों, भाग्य का सितारा आपके पक्ष में करवट नहीं ले रहा है। आज सितारों की चाल प्रतिकूल है। विद्यार्थियों और युवाओं को शिक्षा में थोड़ा सा परिश्रम करना पड़ेगा, व्यर्थ का भ्रमण बंद करना पड़ेगा और युवा कोई कैरियर संबंधी मसला है तो आज सावधानी से निपटाना होगा। समय अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। आज मेष राशि वालों आपके अपने ही हानि पहुंचाने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण कार्य में अड़चन आएगी। कारोबारी लंबी यात्रा में कष्ट है। कोई मशीनरी या वाहन खरीदना चाहते हो तो आज टालना होगा, अन्यथा धोखा होगा। स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। सुबह से लेकर शाम तक मेष राशि वालों समय अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। क्या करें? थोड़ी सी कार्य संबंधी गोपनीयता बनाकर करें। क्या ना करें? स्वजनों से मतभेद उत्पन्न न हो ये प्रयास करें। क्या उपाय करें मेष राशि वालों? आज हनुमान जी के श्री चरणों में शुद्ध गाय के देसी घी का दीपक जलाइए और आठ चुटकी सिंदूर अर्पित करें। वहीं बैठकर एक पाठ संकट मोचन हनुमान अष्टक का कर लीजिएगा, सारा दिन सफलता में बीतेगा। नमूना बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि तो समय उत्तम सितारों का शुभ संकेत। युवा और विद्यार्थियों को शिक्षा में पूर्ण सफलता मिलेगी। कैरियर के मसले हल होंगे। देश विदेश से बहुत सुंदर शिक्षा को लेकर संबंध बनेंगे। यात्रा का योग भी है। स्वजनों का सहयोग प्राप्त होगा वृषभ राशि वालों, और आज कार्य में सफलता मिलेगी और धन भी मिलेगा। सुफलों की प्राप्ति होगी वृषभ राशि वालों को। कारोबारी यात्रा सफल होगी और धर्म कर्म में आस्था रहेगी और दिन बड़ा अच्छा बीतेगा। क्या करें? नवीन कार्य में पूंजी निवेश करना शुभ है। क्या ना करें? अपने विरोधी को कमजोर ना समझे। नमो नारायण।
वृषभ राशि वालों क्या उपाय करें? जल ले लीजिए, अपने इष्ट देवता का ध्यान करिए, सात चुटकी हल्दी डाल दीजिए, सात परिक्रमा पीपल की कर कर ये हल्दी वाला जल पीपल की जड़ में चढ़ा दीजिए, सारे कष्ट मिटेंगे। नमूना बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, पिछली परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, चिर परिचितों का सहयोग मिलेगा, समस्याओं से पीछा छूटेगा, काम बनेंगे, धन मिलेगा, सरकार से लाभ मिलेगा, राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा। बस थोड़ा सा आलस को अपने ऊपर हावी मत होने देना और खर्चों पर काबू रखना। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन परिश्रम का है, युवाओं को भी थोड़ी सी सावधानी से मेहनत करनी पड़ेगी। क्या करें? उच्च अधिकारी से मेलजोल बढ़ाएं। क्या ना करें तो स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। आज मिथुन राशि वालों बहुत जरूरी है अपने घर के मुख्य द्वार पर प्रातःकाल सुबह जल्दी सरसों के तेल के दीपक जलाइए, मिट्टी के दीपक, दीपक मिट्टी का और सरसों का तेल, ये दीपक जरूर जलाना, सारा दिन खुशियों से बीतेगा। और बात करते हैं आज के गुलिक काल की, आज के शुभ समय की। आज का गुलिक काल प्रातः छह बजे से लेकर साढ़े सात बजे तक, और गुलिक काल के दौरान आप कोई शुभ कार्य संपन्न करना चाहते हो तो निसंकोच करिए, लाभ मिलेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत। युवा और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। नए कॉलेज, नए स्कूल में दाखिले के लिए प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे। सब्जेक्ट चुनने का सुअवसर मिलेगा। कोई परीक्षा है, प्रतियोगिता है तो पूर्ण सफलता मिलेगी। नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। धन संबंधी समस्या का समाधान होगा और दाम्पत्य जीवन में सुख की प्राप्ति होगी। आप अविवाहित विवाह का प्रबल योग, पारिवारिक सुख और सहयोग बना रहेगा। गोचर बड़ा शुभ है। क्या करें? अपनी कार्य क्षमता का प्रयोग करिए, लाभ मिलेगा। क्या ना करें तो बेवजह कार्य में कोई फेरबदल ना करें, न मना रहे। क्या उपाय करें कर्क राशि वाले? कर्क राशि वालों आज भगवान शिव के शिवलिंग पर मदार के पुष्प यानी आग के पुष्प, नीले आग के पुष्प की माला अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों गोचर संकेत दे रहा कि आज थोड़ा सा सावधानी अपेक्षित है। क्रोध पर काबू रखें, भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं ले, परिवार को साथ रखें और पारिवारिक मतभेद ना हो, इस बात पर ध्यान देना होगा सिंह राशि वालों। और आप हैं विद्यार्थी या आप युवा और आप कैरियर और शिक्षा में आगे बढ़ना चाहते हो तो आज का दिन बड़ा सावधानी का। वाणी पर संयम रखें, रात्रि भ्रमण नहीं करें और थोड़ा सा परिश्रम शिक्षा में करना होगा। समय प्रतिकूल है, किसी अशुभ समाचार की प्राप्ति मन परेशान होगा, सुख के साधनों में बाधा होगी, व्यर्थ की भागदौड़ लगी रहेगी, धन की कमी से परिवार में कलह की संभावना है। क्या करें? जरूरतमंद व्यक्ति की मदद करिए, ईश्वर आपकी मदद जरूर करेगा। क्या ना करें? पुराने विवाद विवाद को ना उठाए। नमो नारायण।
क्या करें उपाय सिंह राशि वाले? तो आज भगवान शनिदेव के दर्शन करिए, चरण स्पर्श करिए, मत्था टेकिए और आज शनिदेव के मंदिर में शुद्ध गाय के देसी घी का दीपक जरूर जलाना बड़ा अच्छा रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों, समय अनुकूल, गोचर आपके पक्ष में करवट ले रहा है। कार्य में साहस और सजगता दिखाने से लाभ प्राप्त होगा। आप हैं विद्यार्थी और युवा तो आपको शिक्षा और कैरियर में पूर्ण सफलता हासिल होगी। कन्या राशि वालों, आप व्यवसाय कर रहे हैं तो लाभ मार्ग प्रशस्त होगा, कारोबारी अड़चने दूर होगी, नए व्यवसाय की योजना फलीभूत होगी। आज अपनों के साथ घूमने फिरने और धार्मिक यात्राओं का भी योग है। देश विदेश से बहुत सुंदर लाभदायक संबंध भी स्थापित होंगे। क्या करें? मंगल कार्य में खर्च के लिए हाथ को मत रोकिए, अच्छा रहेगा, करिए। क्या ना करें? संतान और अपनों की इच्छा का अनादर न करें, न मनन। क्या उपाय करें? कन्या राशि वालों, आज मात्र 108 बार या फिर 21 बार करमाला पर या रुद्राक्ष की माला पर या स्फटिक की माला पर ओम लंग लक्ष्मय नमः इस मंत्र का श्रद्धानुसार जाप करिएगा, आपके सारे कष्ट मिटेंगे। नमन बात करते हैं आज की यात्रा की। आज उत्तर दिशा की यात्रा कारोबार के दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी और आज के दिन अदरक चबाते हुए यात्रा पे जाएंगे तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, समय पूर्ण सफलता का संकेत दे रहा है। आज प्रफुल्लित मन और प्रसन्नचित विचारधारा आपकी रहेगी। कार्य क्षमता में वृद्धि, धन लाभ बढ़ेगा, स्वास्थ्य में अनुकूलता आएगी, कारोबारी योजनाएं सफल होगी, सरकारी क्षेत्र में मनोनुकूल सफलता हासिल करेंगे और मित्रों और स्वजनों का सहयोग बना रहेगा। धन जरूर मिलेगा आज। क्या करें? बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। सफलता के लिए घुमावदार रास्ते ठीक नहीं रहेंगे, इसलिए सीधे रास्ते पे चले। क्या ना करें? बहुत जरूरी, आज के दिन अपनों के साथ दगा नहीं करें। और बात करते तुला राशि के उपाय की। आज श्रद्धानुसार या 700 ग्राम तिल चींटियों को जरूर डालिएगा या किसी को दान में दे दीजिएगा, कष्ट नहीं आएगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, गोचरीय संकेत दे रहा है कि पिता और पिता तुल्य व्यक्ति का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। उनके आशीर्वाद से युवा और विद्यार्थियों के शिक्षा संबंधी और कैरियर संबंधी मसले हल होंगे। तो आज युवा और विद्यार्थियों के लिए पिता का पूर्ण आशीर्वाद प्राप्त होगा। कार्य स्थिति ठीक रहेगी। अधिकारी वर्ग को प्रसन्न रखना बहुत जरूरी है। नए पुराने मित्रों से मेलजोल बढ़ेगा। घूमने फिरने का शौक पूरा होगा। हाँ, थोड़ा खर्चा जरूर, लेकिन पैसा आएगा। पारिवारिक एकता को बनाए रखा तो सारा दिन खुशियों से बीतेगा। क्या करें? कार्य और वार्ता दोनों में गोपनीयता चाहिए मुझे आज, देख लीजिएगा। क्या ना करें? दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी नहीं करें। वृश्चिक राशि वालों, आज हरि विष्णु नारायण को आज घी का दीपक जलाए और शुद्ध घी और दूध का भोग लगाइए और गरीबों में बांट दीजिएगा, बड़ा अच्छा रहेगा। नमनन बात करते हैं धनुराशि वालों। धनुराशि वालों, भाग्य का सितारा आपके पक्ष में करवट नहीं ले रहा है। आप विद्यार्थी हैं और युवा हैं, शिक्षा और कैरियर को लेकर थोड़ी सी सावधानी बरतनी पड़ेगी। रात्रि भ्रमण नहीं करें। निजी मित्रता में पवित्रता बहुत जरूरी, इस बात का ध्यान रखें, नुकसान हो सकता है क्योंकि भाग्य आपके पक्ष में करवट नहीं लाया है। कार्य व्यवसाय में धन राशि वालों का आज व्यवधान उत्पन्न होगा। मन में व्यग्रता, धन की कमी, यात्रा में हानि और मानसिक तनाव है। आज संतान की वजह से कोई विवाद हो सकता है। आज किसी को धन उधार दिया धन राशि वालों तो नुकसान हो सकता है। सावधानी बहुत जरूरी। क्या करें? आय और व्यय को समानांतर लेके चले। क्या ना करें? भाई बंधु से आज बिगाड़े नहीं। धनराशि वालों, आज शाम को तुलसी के पौधे के नीचे शुद्ध गाय का देसी घी दीपक जरूर जलाना, कष्ट कम आएगा। नमन बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, समय शुभ, सितारों का शुभ संकेत, उन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे, इच्छाओं की पूर्ति होगी। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। शिक्षा में सफलता और कैरियर के मसले हल होंगे। आप कलाकार हैं या फिर आप खिलाड़ी हैं तो आज आपको लाभ मिलेगा। कारोबार के क्षेत्र में मनोनुकूल कार्य बनेंगे, धन लाभ होगा, प्रसन्नता होगी, पारिवारिक और सामाजिक कार्य करने का अवसर मिलेगा और मान सम्मान की प्राप्ति होगी। क्या करें? नए व्यवसायिक प्रस्ताव को स्वीकार करिए, सफलता मिलेगी। क्या ना करें? अपनों को आज इग्नोर नहीं करें, अपनों की उपेक्षा ना करें, न मना रहे। क्या करें? मकर राशि वालों, आज सीताफल होता है ना, जिसे कद्दू कहते हैं, सर एक या दो जो आपकी श्रद्धा है किसी गौशाला में दान दीजिएगा, बड़ा अच्छा रहेगा, बहुत सुंदर उपाय। नमनन बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों, सितारे लाभ का संकेत दे रहे हैं, सितारों की चाल अनुकूल है। आज युवा और विद्यार्थियों को शिक्षा और कैरियर में पूर्ण सफलता मिलेगी, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, देश विदेश से शिक्षा संबंधी मसले हल होंगे, नए कॉलेज और नए एजुकेशन के क्षेत्र में आपको लाभ मिलेगा। कुंभ राशि वालों, कारोबार मनोनुकूल रहेगा, धन मिलेगा, लाभदायक कारोबारी यात्रा सफल होगी और नौकरी में उन्नति का अवसर मिलेगा। आज अधिकारी प्रसन्न रहेंगे, कार्य बनेगा, धन लाभ होगा, वैवाहिक जीवन खुशियों से भरा रहेगा। क्या करें? वाणी और व्यवहार की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें? स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही नहीं करें। कुंभ राशि वाले क्या उपाय करें? आज कुंभ राशि वाले अपने घर के मुख्य द्वार पर आम के पत्तों की बंधनवार टांगेंगे तो सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमूना बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, समय अनुकूल, सितारे सफलता का पूर्ण संकेत दे रहे हैं, परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। युवा और विद्यार्थियों के लिए आज शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे। पठन पाठन के अवसर मिलेगा, नौकरी की सप, में सफलता मिलेगी, या कोई आज नया युवा लोग नया कोई कार्य शुरू करना चाहते हैं तब भी ठीक है। अध्यात्म रुझान बढ़ेगा, बुजुर्गों से परामर्श लेकर जो कार्य करेंगे उसमें सफलता ज्यादा मिलेगी। लेकिन फिर भी मीन राशि वालों आज थोड़ा सा खान पान पे ध्यान देना होगा। क्या करें?
रिश्तों को अनुकूल बनाने का थोड़ा सा प्रयास करिए। क्या ना करें, कार्यक्षेत्र कोई भी हो, लापरवाही आज नुकसान देगी, ध्यान रखें। क्या उपाय करें मीन राशि वालों? मीन राशि वालों आज अपने देव स्थान में चंदन की धूप जलाएगा, बड़ा शुभ रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रहण पर आधारित था। पुनः पुनः मेरा हृदय से निवेदन कि मैं प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं, न मैं हथेली में सरसों उगाता हूं, दावे करता नहीं और विवादों में पड़ता नहीं। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आप ही करेगा। हाँ, ये जरूर कहता हूं, ओम शाम शनिश्चराय, इस मंत्र का जाप करो, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। और श्री शनिधाम SHANI तीर्थ क्षेत्र सोलह फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए प्रभु का दर्शन के आपका कल्याण हो। कुछ भी जानना है, नंबर आ रहे, बात करिए, जरूर अवसर मिलेगा। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। SHANI भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण। नमो नारायण। मित्रों, पिछले पंद्रह दिन से आप सभी लोगों को ग्रह नक्षत्रों की गणना के अनुसार बारह राशि और साल 2021 कैसा रहेगा, यूट्यूब के चैनल पर मैंने आपका राशिफल डाला। कुछ लोगों का, कुछ मित्रों का सवाल आया daati maharaj हमारे पास समय नहीं है, जन्मकुंड समय नहीं होने के कारण जन्म कुंडली नहीं बना पा रहे, तो मैंने मूलांक से हिसाब से आपका राशिफल डाला कि आपकी जन्म तारीख है तो जन्म तारीख के मूलांक के हिसाब से 2021 कैसा रहेगा, क्या है आपका व्यक्तित्व, तो वो डाला। अब एक सवाल आया कि daati maharaj ना हमारे पास जन्म तारीख है, ना हमारे पास जन्म समय है, हम कैसे देखें? तो मेरे मित्रों, आपके नाम के पहले अक्षर के अनुसार कैसा रहेगा 2021 राशिफल और कैसा रहेगा आपके नाम का पहले अक्षर के हिसाब के आपका व्यक्तित्व लेके आ रहा हूं आपके सामने। देखना नहीं भूले। Gurumantra With Daati Maharaj मेरा ये यूट्यूब का चैनल है और आपका भी ये यूट्यूब का चैनल है। नमो नारायण।